जय सिया राम, वंदे मातरम। आज जो है दीदी कहाँ से अपना दिगहिया पड़ता है घर?
नहीं वहाँ तो हरिसेन है।
हरिस अच्छा आप हरिसेनगंज है उधर।
हाँ टिकरी गाँव है चौराहा।
हाँ टिकरी गाँव हरिसेनगंज।
हाँ हरिसेन।
तो जो आप जैसे 19 फरवरी को आप आए थे ना अभी लगभग 15-17 दिन पहले ना?
हम्म हम्म हम्म
तो जो जो समस्याएँ थी जैसे जो हमने नोट किया हुआ है सर दर्द ज़्यादा था आपको चढ़न अकड़न उकड़न वगैरह थी ना आपको अकड़न ज़्यादा रहती थी।
हम्म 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 हम्म।
सर के आधे हिस्से में दर्द रहता था ना अर्धकपाली वाला जो वही दर्द था।
वो जो चक चक्कर वाला।
गले हाँ चक्कर वाला दर्द आता था जो आपको चकरा चक्कर आता था।
हाँ हाँ हाँ।
गले में क्या था गले में क्या दिक्कत आती थी आपको?
जो जो गले में रहना जैसे जुकाम की तरह बना रहता है आ का कहत हैं वो बाल के तिला लग, लगता है कौनो चीज़ खाना।
अच्छा। नहीं तो ये आपको पहले लगता था अब आराम है उसमें?
हाँ हाँ आराम हाँ आराम है।
आराम है अब उसमें अच्छा। और जो आँख की पुतली थी आँख की पुतली में भी आप बताते थे कि आपको दर्द रहता था ना?
हाँ हाँ हाँ।
ना? और कंधे वगैरह में दर्द था ना?
हम्म हम्म।
तो ये सब और जो जैसे पचने वगैरह की दिक्कत ज़्यादा थी ना भोजन वगैरह के पाचन में जो बहुत दिक्कत आती थी ये सब समस्याएँ थी आपको?
हम्म। हाँ। हम्म।
और भी कुछ था कि यही सब समस्या थी?
नहीं यही समस्या है हाँ।
ये सब समस्याएँ थी ना? तो अभी कैसे आपको लग रहा है? मतलब पिछले जो दस पंद्रह दिन आपने दवाएँ खाई पंद्रह दिन सत्रह दिन काफ़ी आराम है ना?
हाँ आराम है। हाँ हाँ काफ़ी आराम हाँ।
काफ़ी बेहतर किन किन चीज़ों में आराम है आपको?
हमको सब चीज़ में लगता है कि आराम है।
सब चीज़ में थोड़ा तेज़ बोलेंगे तो आवाज़ आएगी नहीं तो नहीं आएगी।
हाँ। सब चीज़ में लगता है कि आराम है।
सब चीज़ में आराम है ना?
हाँ।
और पहले से बेहतर फील हो रहा है ना?
हाँ हाँ हाँ। खाली ये सिर से परसों से हमका कुछ दिक्कत आएगा।
तो परसों से ना दवा ख़त्म हो गई होगी ना वही थोड़ा बहुत तो उस वजह से थोड़ा सा जो है बाकी और सब चीज़ों में काफ़ी आराम है आपको?
हाँ हाँ। हाँ हाँ आराम है।
आराम है ना?
हाँ।
और आपको हमने एक प्राणायाम भी बताया था और कुछ एक्सरसाइज वगैरह भी बताई थी मैंने आपको ना कि मतलब जो नेचुरल तरीके हैं हर्बल तरीके कैसे उसको आप अपनाए जाएँ क्योंकि जितनी भी जड़ी बूटियाँ हम चलाते हैं जो दवाइयाँ औषधियाँ हैं सब हर्बल बनी हुई हैं ये सब पत्तियों की बनी जड़ी बूटियों की हैं।
हाँ। ठीक है हाँ। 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 अच्छे अच्छे। हाँ।
तो उसमें जो एक्सरसाइज हमने आपको बताए थे वो किस तरीके से आप करती हूँ उसको?
जो एक एस कहते हैं एस कहते हैं एस।
हाँ करी करके दिखाएँ आप। हाँ।
एक
हाँ। हाँ। सभी उंगलियों से उसको निकालने के लिए और वो हाथ को ऊपर की तरफ़ पटक करके जो बताया था हमने।
हाँ। हाँ हाँ मुक्का मार के हाथ हाँ।
हाँ मुक्का मार करके इस प्रकार से ना?
हाँ।
और साथ में जो आपको ओम का हमने बताया है वो भी आप ज़रूर करें अभी ना?
हम्म। अच्छा।
और रात्रि को जो बताया है कि वो सब अंजीर वगैरह किस प्रकार से उपयोग करना है ना?
हाँ हाँ।
इसको एकदम नियमित करते रहें और कुछ ही दिनों में संपूर्ण रूप से ठीक हो जाएँगी ना?
हाँ। अच्छा ठीक।
पहले से बेहतर फील हो रहा है?
हाँ हाँ ठीक है हाँ ठीक है हाँ हाँ।
<laughs> अब प्रसन्न हैं आप? हाँ ठीक है ना?
तो ये है कि अगर सही तरीके अपनाए जाएँगे ना, अगर नेचुरल जो तरीके हैं, जैसे नेचुरोपैथी में बहुत सारी चीज़ें हैं कि जैसे प्राणायाम कैसे किया जाए, हर्बल जड़ी बूटियों का कैसे उपयोग किया जाए, है ना?
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
भोजन को ही कैसे, जैसे हमने आपको तमाम परहेज वगैरह बताए।
हम्म।
अगर इन चीज़ों का सही से पालन किया जाए, देखिए पंद्रह सत्रह दिन हुआ ना, पंद्रह सत्रह दिन में आपको काफ़ी बहुत ज़्यादा रिलीफ मिल गया, ना?
हम्म। हाँ आराम है हाँ।
तो अगर सही चीज़ों का उपयोग किया जाए, सही तरीके फॉलो किए जाएँ तो आराम लगता ही लगता है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन हमारी सोच हमेशा सम्यक होनी चाहिए।
हाँ।
जैसे हमें ध्यान ये देना है कि हम मन में किसी के लिए कोई गलत भाव ना उत्पन्न होने दें, क्योंकि वो भी दवा की तरह ही काम करता है।
हम्म। हम्म।
तो यही बस ध्यान रखना है, बाकी तो प्रभु कृपा है, क्योंकि करने कराने वाले सब वही हैं, है कि नहीं? हम सब उन्हीं के निमित्त हैं।
हाँ भैया।
ठीक है, फिर अपना ख्याल रखें दीदी, और थोड़ा सा यही सब परहेज वगैरह करती रहें, प्रभु चाहेंगे तो आप पूरी तरीके से स्वस्थ हो जाएँगे ना।
ठीक। हाँ।
जय सिया राम।
जय श्री राम।